नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। मेरा नाम है अमित और आज की वीडियो में आपको TRACTOR जगत की एक बहुत बड़ी अपडेट मिलने वाली है, क्योंकि massey ferguson ने अपनी स्मार्ट और डायनाट्रैक सीरीज़ के बाद अपनी नई सीरीज़ Magnatrak को लॉन्च किया है। मैसी ने हाल ही में Magnatrak सीरीज़ के अस्सी पचपन मॉडल को महाराष्ट्र में लॉन्च किया है और इस TRACTOR में क्या क्या मिलेगा इसके बारे में भी बात करेंगे। इस TRACTOR को मैसी ने पचास एच पी इंजन के साथ लॉन्च किया है, जिसको कंपनी ने बोस का नाम दिया है। तो सबसे पहले अगर बात करें इसके लुक्स के बारे में तो आप देख सकते हैं कि ये TRACTOR कुछ इस तरह का दिखाई देगा। वहीं पर अगर इसकी फ्रंट साइड देखें तो फ्रंट में आपको इसमें काफ़ी बड़े साइज़ में ब्लैक ग्रिल के साथ स्टाइलिश हेडलैम्प विद डीआरएल मिलते हैं, जिनसे TRACTOR आगे से देखने पर काफ़ी स्टाइलिश नज़र आता है। वहीं पर बात करें इसके फेंडर की तो आपको इसके जो फेंडर हैं वो मैसी के ट्रेडिशनल स्टाइल में ही मिलते हैं। इसके बाद बात करें इसके बोनेट की तो इसका बोनेट आपको सिंगल पीस में काफ़ी स्टाइलिश और कर्वी शेप के साथ मिलता है। और अगर इसकी लुक्स को छोड़ दें तो जो इसके करैक्टरिस्टिक्स हैं वो बिल्कुल बहत्तर पचास पावर अप वाले ही नज़र आते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं इसकी टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस के बारे में। तो सबसे पहले अगर बात करें इसकी डायमेंशंस की तो इसमें आपको ओवरऑल लेंथ चौंतीस सौ साठ एम एम, व्हील बेस दो हज़ार एम एम, ग्राउंड क्लियरेंस चार सौ तीस एम एम, टोटल वेट बाईस सौ चालीस के जी और जो इसकी पीटीओ शाफ्ट की ज़मीन से ऊंचाई है वो आपको छः सौ दस एम एम की मिल जाती है। इसके बाद बात करें इसके टायर साइज़ की तो इसमें आपको फ्रंट टायर सात पचास सोलह और रियर टायर चौदह नौ अट्ठाईस के मिल जाते हैं। इसके बाद बात करें इसके इंजन की तो इसमें पचास एच पी का थ्री सिलेंडर इंजन मिलता है, जो कि अपने रेटेड आर पी एम पर दो सौ एन एम का टॉर्क जनरेट करेगा और ये इनलाइन फ्यूल पंप के साथ आता है। इसी के साथ इसके एयर फिल्टर को देखें तो इसका एयर फिल्टर आपको आगे की तरफ dry type air filter under hood मिल जाता है। और गियर बॉक्स को देखें तो इसमें साइड शिफ्ट में fully constant mesh gear box मिलता है, जिसमें आठ फॉरवर्ड और दो रिवर्स स्पीड मिलेंगी। इसी के साथ बात करें इसके क्लच की तो इसमें ड्यूल क्लच मिलता है, जिसमें आपको पीटीओ के लिए इंडिपेंडेंट लीवर नहीं मिलेगा। इसके बाद बात करें इसके प्लेटफॉर्म की तो इसमें आपको काफ़ी बड़े साइज़ का फ्लैट प्लेटफॉर्म मिलता है, जिससे आप इसको लंबे टाइम तक बिना थके ड्राइव तो कर ही सकते हो। इसके साथ ही आपको इसमें आगे की तरफ हीट शील्ड दी जाती है, ताकि इसमें इंजन की हीट ड्राइविंग एरिया में ना आए। वहीं पर इसके डैशबोर्ड को देखें तो इसमें काफ़ी स्टाइलिश डैशबोर्ड मिलता है और इसमें जो क्लस्टर है वो आपको एनालॉग टाइप में मिलेगा। इसके बाद इसके फ्रंट एक्सल को देखें तो आपको इसमें नॉन एडजस्टेबल फ्रंट एक्सल मिलता है। वहीं पर इसी के साथ आपको इसमें dual acting hydraulic power steering मिल जाता है। और ब्रेक की बात करें तो आपको इसमें O I B brake mechanical actuation के साथ मिल जाते हैं।
और लिफ्ट कैपेसिटी की बात करें तो इसमें 1800 केजी की लिफ्ट कैपेसिटी मिलती है। वहीं पर बात करें इसकी पीटीओ की तो इसमें आपको 540 के साथ रिवर्स पीटीओ का ऑप्शन मिल जाता है। और अगर बात करें इसकी पीटीओ एचपी की तो इसकी पीटीओ एचपी के बारे में massey ferguson की ऑफिशियल वेबसाइट पर कोई जानकारी नहीं दी गई है। और इसके बाद इसके रियर एक्सल की बात करें तो इसमें आपको डबल रिडक्शन या फिर आप इसको पावर रिडक्शन रियर एक्सल भी बोल सकते हो। और यही सेम एक्सल आपको massey ferguson के बहत्तर पचास पावर अप में भी देखने को मिलता है। और अगर इसकी कीमत की बात करें तो इसकी कीमत अभी कंफर्म नहीं है, लेकिन इसकी कीमत जो है वो छः लाख पचास हज़ार से लेकर सात लाख दस हज़ार तक रह सकती है। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। अगर दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ हमारे Facebook पेज को फॉलो ज़रूर करें, ताकि आपको आगे आने वाली अपडेट इसी तरह मिलती रहें।